चलिए आज हम बनाते हैं काले चने की छोले चेट पटा एंड टेस्टी समागरी पहले से रेडी हो चुका है चलिए चलते हैं चुले के तरफ चुले पर रखें हैं फ्राई पेन उसमें डालते हैं सर्चर के तिल आपको भी तेल में बना सकते हैं फ़र सा इस में ड़ते हैं, जीरा, हारे, मिर्च और कटा हुआ प्याज P्याज को ट्रने के बाद इन सब को चलाते हैं अझी तरह से हाँ पस्कून डालते हैं नमक नमक पढने के बाद इन सब को धखते हैं दो मीनट पर पकने के लिए दो मिनट हो चुगा है अब इसको चला लेते हैं और इसमें डालते हैं गार्लिट, जिंजर का पेस्ट डालने के दाद इन सब को अच्छी तरह से मिलाते हैं आप डालते हैं मसाला हल्दी पौडर लाल मिट्स पौडर धनिया पौडर गरम मसाला और मामब डालते हैं स्वाद अनुसा लामब पौडर भी डाल लिये थे इसी विए अब दिखा नहीं पाए चार मिनट तक इसको पपने देते हैं चार मिनट हो चुका है इसमें डालते हैं पटा हूँ अटमाटर टमाटर को डालने के बाद अच्छी तरह से चलाते हैं और धरते हैं पांच मिनट हो चुका है देखते हैं मसाले का हाल चाल टमाटर मसाले में मेल्ट हो चुका है अब इसमें डालते हैं उगला हुआ आलू आलू को पॉर्ण सर्वार करते रखे थे इसका पेस्ट बनाकर इन मसालों के साथ आलू को भूंग लते हैं और फिर से ढखते हैं तीन मिनट के लिए तीन मिनट हो चुका है अब इसमें डालते हैं चाना चने को डाने के वाद अच्छी तरह से चलाते हैं मसाले के साथ मिक्स हो चुका है अब इसमें डालते हैं पानी पानी डाले थोड़ा सा जर्रत की साथ से पानी डाले दो मिनट तक बखने देते हैं दो मिनट हो चुका है 16 मुर्गे रेडी हो चुका है चुले को करते हैं अब अब इसको ठंडा होने का एंपिजार करते हैं छोली रेडियो हो चुके हैं वीडियो पुसंद आए तो लाइक, सेर, कोमेंट करें मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यबाद